राधे राधे एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ किस तरह से दीपावली वाले दिन अखंड दीपक जलाया जाता है माता लक्ष्मी का। तो हमारे यहाँ जैसी परंपरा है, इस वीडियो में आपके साथ मैं यही शेयर करूँगी। तो सबसे पहले देखिए, जिस जगह आप पूजा करें उसी जगह जो है ना माता लक्ष्मी का अखंड दीपक जलाया जाता है। तो उसके नीचे आप इस तरह से हल्दी से ज़रूर लीप लें, चौकी पर दीपक ना जलाएँ क्योंकि चौकी पर जलाने से थोड़ी सी असुविधा जो है ना हो जाती है और कपड़ा आपको चौकी पर बिछाना पड़ेगा। और फिर देखिए आप दीपक जला रहे हैं तो आग वाग लगने का ना थोड़ा सा डर रहता है, इस टाइप का आप ना करें। सुविधा वाले काम जो है ना करना एकदम सही रहता है। तो इस तरह से देखिए मैंने हल्दी से यहाँ पर लीप लिया है। इस पर आप इस तरह से चावलों का पुंज रखते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर चावलों से स्वास्तिक भी बना सकते हैं, आप चाहें तो यहाँ पर अष्टदल कमल भी आप बना सकते हैं। ज़मीन पर बनाएं तो ज़्यादा अच्छा है और सुविधाजनक है। और आसपास ये ज़रूर देख लें कि कोई पर्दे वर्दे ना हो। और देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर चावलों का गोल पुंज रख दिया है। इसके बाद जो है ना अखंड दीपक माता रानी का मिट्टी का जलाया जाता है। तो आपको <laughs> दिवाली पर तो आसानी से मिट्टी के दीपक मिल ही जाएंगे। इतना बड़ा दीपक आपको लेना है। उसमें देखिए सबसे पहले आपको रोली से बनाना है स्वास्तिक। तो इस तरह से देखिए आप स्वास्तिक बना लें। रोली से स्वास्तिक बनाने के बाद देखिए यहाँ पर हल्दी और रोली की इस तरह से देखिए अब बिंदियाँ रख दें तो दीपक देख जो है ना देखने में सुंदर लगेगा। यहाँ पर मैं सिंपल सादा दीपक का यूज़ कर रही हूँ। बाज़ार में बहुत सुंदर सुंदर जो है ना दीपक मिलते हैं दीपावली पर। तो इस तरह से देखिए दीपक को थोड़ा सा सजा ले तो अच्छा लगेगा देखने में। यहाँ पर देखिए मैंने चावलों के ऊपर जो है ना दीपक को यहाँ पर स्थापित कर दिया है। इसके बाद जो है ना दीपक में डाला क्या जाता है, दिवाली पर जो दीपक जलाया जाता है यानी अखंड दीपक जलाया जाता है। आप चाहें तो घी का जला सकते हैं, आप चाहें तो तिली के तेल का जला सकते हैं। तिली का तेल भी बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है दीप दीपक के लिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने तिली के तेल से जो है ना दीपक को फुल भर दें आप, और इतना ज़्यादा ना भरें कि नीचे तेल जो है ना टपकना स्टार्ट हो जाए, हिसाब किताब से भर दें, जैसे कि थोड़ा सा खाली उसको रखें। उसके बाद जो है ना चौमुखा दीपक जलाया जाता है दीपावली पर। अखंड दीपक जो जलता है चौमुखा चार बातियों का होता है, यानी यानी चौमुखा दीपक जो है ना इसको बोला जाता है। चौमुखा दीपक इसीलिए रखा जाता है क्योंकि चारों दिशाओं में दीपावली वाले दिन रोशनी होनी चाहिए, इसीलिए जो है चार मुखा का दीपक रखा जाता है। इस दीपक में डाल हमें डालना क्या चाहिए, इस दीपक में आपको एक कौड़ी डालनी है, एक डालना है इसमें कमलगट्टा। कौड़ी और कमलगट्टा इसीलिए डाला जाता है क्योंकि माता लक्ष्मी की पूजा में विशेष रूप से जो है ना चढ़ाए जाते हैं। और ये है माता लक्ष्मी का दीपक, तो इसमें कौड़ी और कमलगट्टा डालना आप बिल्कुल ना भूलें। इसके बाद जो है ना आप दीपक को अच्छे से प्रज्वलित कर ले। तो देखिए हमने चारों बातियों को जला लिया। इसमें थोड़े से चावल आपको ज़रूर डालने हैं क्योंकि लक्ष्मी जी की पूजा में जो है ना चावल चढ़ते हैं, इसलिए यहाँ पर पूजन के रूप में जो है ना हमने यहाँ पर दीपक का पूजन किया, इसलिए चावल चढ़ा दिए हैं। इसके बाद देखिए आसपास आप इस तरह से फूल चढ़ा दें
तो दीपक देखने में जो है ना बहुत ज़्यादा सुंदर लगेगा। और देखिए इस तरह से हमने चारों तरफ दीपक के फूल लगा दिए। इसके आसपास भी जो है ना आप दीपक ज़रूर लगा दें। और इस दीपक को जो है ना बुझाया नहीं जाता, दीपावली वाले दिन पूरी रात जो है ना इस दीपक को जलाया जाता है, इस बात का ध्यान रखें। और अगर आप चारों बाती संभाल सकते हैं तो चारों बातियों को जलने दें, अगर आप नहीं संभाल पा रहे हैं तो जो है ना चारों बातियों को एक बाती करके जो है ना दीपक को जलने देना चाहिए। इसके बाद जो है ना यहाँ पर लक्ष्मी जिस दिन दीपावली की पूजा होती है उस दिन जो है ना काजल पाड़ने का शगुन रहता है। तो कांसे के बर्तन में जो है ना काजल पाड़ना बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने दीपक से ही जो है ना काजल पाड़ लिया है और इसे जो है ना हम अपने पूरे परिवार की आंखों में लगाते हैं। इससे आंखें जो है ना कभी ख़राब नहीं होती और बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। तिली के तेल का काजल तो वैसे भी ज़्यादा बहुत अच्छा माना जाता है। तो इस तरह से देखिए अपनी उंगलियों से जो है ना अपने अपनी आँखों में ज़रूर लगाएं क्योंकि दीपावली वाले दिन काजल लगाने का शगुन रहता है। तो इस तरह से देखिए हमने काजल पाड़ लिया। अगर आपके पास इस तरह का बर्तन नहीं है तो आप चम्मच में भी जो है ना काजल पाड़ सकते हैं। बहुत जल्दी तिली के तेल का काजल जो है ना बहुत जल्दी पड़ जाता है, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। चारों बातियों को आप रात भर नहीं संभाल सकते तो देखिए इस तरह से चारों बातियों को एक करके भी जो है ना पूरी रात आप दीपक ज़रूर जलाएं। घर में अंधेरा आपको बिल्कुल नहीं करना है, दीपक आपको ज़रूर जलाना है। इस दीपक को जो है ना लक्ष्मी जी की पूजा करने के बाद जो है ना जलाया जाता है। बहुत सारे लोगों के घर में इस दीपक को धनतेरस वाले दिन से ही जलाना स्टार्ट कर दिया जाता है। तो आपकी जैसी सुविधा हो वैसा आप कर सकते हैं। दीपावली वाले दिन दीपक जलाकर आप दोस्त तक जो है ना इस दीपक को ज़रूर जलने दें, जिससे आपके घर में हमेशा रोशनी बनी रहेगी और माता लक्ष्मी जी की कृपा जो है ना आप पर हमेशा बनी रहेगी। ये है माता लक्ष्मी का अखंड दीपक रहता है, इसको बुझना नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। अगर आप चारों बातियों को नहीं संभाल पा रहे हैं तो चारों बातियों को एक करके भी जो है ना इसको मेंटेन आप कर सकते हैं। मिलती हूँ आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। जब तक के लिए जय श्री राधे मित्रों, राधे राधे।